गाइज यदि हम हमारे mobile का पासवर्ड भूल जाते हैं तो हम उसको कैसे अनलॉक कर सकते हैं, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। और दोस्तों आपको बताऊंगा इसके लिए आपको mobile को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों आपके mobile का जो भी डेटा है, फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स, म्यूजिक वगैरह जो भी है वो सारा का सारा सेफ रहेगा, यानी कि कुछ भी डिलीट नहीं होगा। बस आपको ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ मैं जिससे आप अपने mobile का स्क्रीन लॉक अनलॉक कर सकते हैं बिना पासवर्ड के। बस सिर्फ आप video को ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये काम सिर्फ अपने mobile में ही ट्राई कीजिएगा, किसी दूसरे व्यक्ति के mobile में बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यदि आप ऐसा करते हैं तो वो इलीगल होगा। इस वजह से सिर्फ आप अपने mobile में ही यूज कीजिएगा इस ट्रिक को, अदर mobile में यूज मत कीजिएगा। यदि आप दूसरे व्यक्ति के mobile में उसकी परमिशन के बिना यदि आप यूज़ करते हैं तो फिर आपके ऊपर कुछ भी कार्रवाई हो सकती है यदि कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो। इसलिए मैं आपसे पहले ही बोल रहा हूँ कि सिर्फ आप अपने mobile में ही यूज़ कीजिएगा। मैं आपको बता देता हूँ कि आप mobile का pattern lock कैसे तोड़ेंगे बिना पासवर्ड के। आपको पासवर्ड याद करने की भी ज़रूरत नहीं है, यदि आप भूल गए तो आप आसानी से अनलॉक कर सकते हैं अपने mobile को। तो video पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में आप अपनी प्रॉब्लम लिख दीजिएगा कि आपका कौन सी कंपनी का mobile है। यदि आपके mobile में ये ट्रिक काम नहीं कर रही है तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कीजिएगा कमेंट को, मैं उसको रीड करूंगा, रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसी video आपके लिए लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों करते हैं video स्टार्ट।
तो दोस्तों आप देखेंगे ये रहा मेरे पास में mobile और इस mobile में मैं आप देखेंगे यहाँ पे मैंने लॉक नहीं लगा रखा है। तो हम यहाँ पे पहले लॉक लगाएंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप बिना पासवर्ड के mobile को अनलॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जैसे कि आप कोई नया mobile लाए और उसमें आप लॉक लगाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको तुरंत ही ये काम करना है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। हम सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग वाला ऐप में जाइएगा और ऐप में जाने के बाद में आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे स्क्रीन लॉक लगा लेते हैं। तो हम इस पर स्क्रीन, जैसे कि मैं pattern lock लगा लेता हूँ, तो मैंने यहाँ पे ये pattern lock लगा लिया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं वापस से कंफर्म कर देता हूँ, यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर दिया। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे ये यहाँ पे लॉक लग चुका है। अब दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे मैं इसको पावर ऑफ करता हूँ, यहाँ पे मैं पावर का बटन दबाता हूँ। अब यहाँ पे आप देखेंगे लॉक लग चुका है। मैं ये पैटर्न डालूंगा तभी ये लॉक खुलेगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आप इसको अनलॉक करना चाहते हैं, यदि मान लो आप पासवर्ड भूल गए तो कैसे अनलॉक करोगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जब आप अपने mobile में ये लॉक लगाते हैं, सेट करते हैं स्क्रीन लॉक, तभी आपको एक काम करना है, आपको वहीं जाना होता है सेटिंग में। और जब आप लॉक लगाते हैं, जैसे सिक्योरिटी में जाकर के यहाँ पे स्क्रीन लॉक लगाते हैं, आपने लॉक लगा लिया, उसके बाद में आपको स्मार्ट लॉक पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको वो जो पासवर्ड अभी आपने सेट किया था पैटर्न, वो हैंड टू एंटर डाल देना है। अब डालने के बाद में इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा, नीचे आपको गॉट it पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रस्टेड प्लेसेस, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे।
अब दोस्तों यहाँ पे इस पर क्लिक किया, लोकेशन हमने ऑन कर दी। ऑन करने के बाद में यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड ट्रस्टेड प्लेस, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक किया, आप आपके mobile में लोकेशन आएगी दोस्तों। अब दोस्तों आपको ये काम उस जगह पे जाकर के करना है जिस जगह की लोकेशन सिर्फ आपको पता हो और किसी को पता ना हो। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप चुपके से ये काम कीजिएगा, अपनी लोकेशन डालिएगा यहाँ पे और किसी को पता नहीं होनी चाहिए दोस्तों। ये लोकेशन सिर्फ आपको ही यहाँ पे पता होनी चाहिए। यदि आपने किसी और को बता दिया तो दोस्तों यदि किसी और को पता लग गया इस लोकेशन के बारे में तो दोस्तों वो जाकर के अनलॉक कर लेगा, चोरी कर सकता है आपके mobile को और वो वहाँ पे जाके अनलॉक कर सकता है। तो सिर्फ आप ये काम अपने mobile में कीजिएगा और उस लोकेशन पे जाकर के कीजिएगा जिस लोकेशन के बारे में सिर्फ आपको ही पता हो। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पे मेरे mobile में लोकेशन आ चुकी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे एक लोकेशन सेलेक्ट कर लूँगा। अब आपके आसपास की लोकेशन आएगी तो आपको वो लोकेशन डालनी है जिस पर आप प्रेजेंट हो। तो मैं यहाँ पे ये लोकेशन चूज़ कर लेता हूँ। मैंने चूज़ कर ली। अब यहाँ पे ओके पे मैं क्लिक कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे मैंने लोकेशन डाल दी है दोस्तों। अब मैं यहाँ पे बैक में आ जाता हूँ। ठीक है, बैक में आ गया। अब मैं यहाँ पे लॉक लगाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लॉक लगाया तो अब आप देखेंगे यहाँ पे ये लॉक अनलॉक हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे देखेंगे your phone is unlock. अब ये अनलॉक किस लिए हुआ है, क्योंकि हमने लोकेशन डाली है और मैं अभी उस लोकेशन पर हूँ जहाँ की मैंने लोकेशन डाली है। यदि मैं और कहीं होता तो mobile अनलॉक नहीं होता। तो हम यदि पासवर्ड भूल जाते हैं तो हमको क्या करना होता है, हमको उस लोकेशन पर जाना होता है जहाँ की हमने लोकेशन डाली थी, तो वहाँ पे आपका mobile अनलॉक हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये mobile मेरा अनलॉक हो चुका है। यहाँ पे आप देखेंगे ये अनलॉक हो गया है। मैं ये वापस प्रेस करता हूँ और यहाँ पे वापस प्रेस करता हूँ, यहाँ पे अनलॉक हो गया। अब दोस्तों यदि आप इसको हटाना चाहते हैं तो वापस आप इस पे जाइएगा और यहाँ पे जाने के बाद में आप देखेंगे यहाँ पे स्मार्ट लॉक पे आपको क्लिक करना है। मैं इस पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे पैटर्न यदि याद है तो हम पैटर्न डाल देंगे और यहाँ पे इस पे क्लिक किया और ये लोकेशन है, इसको मैं यहाँ पे डिलीट कर दूँगा। तो ये डिलीट हो गई। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये mobile अनलॉक नहीं होगा। मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ और यहाँ पे अब ये पैटर्न मांग रहा है। तो इस तरीके से आप अपने mobile को बिना पैटर्न बिना पासवर्ड के अनलॉक कर सकते हैं। बस आपको जैसे मैंने बताया वैसे आपको फॉलो करना होता है। और दोस्तों ये काम सिर्फ आप अपने mobile में कीजिएगा, किसी अदर व्यक्ति के mobile.